Hello friends, welcome to fit for health. आजकल वर्क फ्रॉम होम के कारण लोग लंबे समय तक मोबाइल और laptop से चिपके रहते हैं। वहीं कई बच्चे भी शौकिया तौर पर मोबाइल का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। इसके बाद आँखों का जो बुरा हाल होता है वही समझ सकते हैं। बता दें कि इन चीज़ों का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल आपकी आँखों को सबसे पहले प्रभावित करता है। दरअसल कंप्यूटर, laptop या फिर मोबाइल से निकलने वाली ब्लू रेज के कारण आँखों में सूखापन आ जाता है। लेकिन मोबाइल या laptop जैसे अन्य कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को यूज़ करते समय कुछ उपाय किया जाए तो आँखों के सूखापन को दूर करने और उन्हें स्वस्थ रखने में मदद मिल सकती है। स्मार्टफोन या टैबलेट का यूज़ करते वक्त लोग पलक झपकाना भूल जाते हैं। स्क्रीन को एकटक देखने रहने से भी ड्राइनेस की संभावना बढ़ जाती है। इसलिए इन्हें सुरक्षित रखने के लिए कोशिश करें कि आँखों को बीच-बीच में झपकाते रहें और आराम देते रहें। आँखों पर पड़ने वाले तनाव के लिए फिर चाहे वो कंप्यूटर या मोबाइल के कारण ही क्यों ना हो, आँखों में चिकनाई रखने के लिए आर्टिफिशियल टीयर्स एक प्रभावी तरीका है। बाजार में कई प्रकार के लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप उपलब्ध है, जिन्हें आप आंखों में डालकर ड्राइनेस से छुटकारा पा सकते हैं। अगर देर तक कंप्यूटर स्क्रीन या मोबाइल के सामने बैठे रहना आपकी मजबूरी है तो आप ऐसे लेंस लगाएं जिनमें से ब्लू रेज कट कर सके। इसके लिए एंटी ग्लेयर ग्लास या ब्लू कट लेंस अच्छा विकल्प है। इससे आंखों पर सीधी रोशनी पड़ने के बजाय कट होकर निकल जाती है। आंखें बहुत नाजुक होती है। बहुत देर तक किसी भी चीज़ को देखने में इनमें दर्द हो सकता है। ऐसे में 20-20-20 नियम का पालन करें। यदि आप स्क्रीन को 20 मिनट तक देखते हैं तो थोड़ी देर बाद 20 सेकंड के लिए कम से कम 20 फीट दूर ऐसी चीज़ देखनी चाहिए जिससे आंखों में मांसपेशियां रिलैक्स्ड हो। और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।